हेलो एवरीवन, आज हम डिस्कस करेंगे क्लासिफिकेशन ऑफ पर्सनैलिटी के बारे में। लास्ट क्लास में हमने डिस्कस किया था मीनिंग ऑफ पर्सनैलिटी क्या है। पर्सोना वर्ड से लिया गया है आपका पर्सनैलिटी, और पर्सोना शब्द का अर्थ होता है मास्क और ड्रेस। और साथ में हमने क्लासिफिकेशन डिस्कस किया था। आज हम डिस्कस करेंगे हमारा नेक्स्ट क्लासिफिकेशन जो है आपका क्रेचमर क्लासिफिकेशन। क्रेचमर क्लासिफिकेशन की बात करें तो ये आपका दिया गया है क्रेचमर के द्वारा। और यहाँ पर अगर हम बात करें तो क्रेचमर के अंडर जो आपको सबसे पहला क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है वो पूछा जाता है कि क्रेचमर ने कितने क्लासिफिकेशन ऑफ पर्सनैलिटी दी है। क्रेचमर ने जो क्लासिफिकेशन ऑफ पर्सनैलिटी दिए हैं वो दिए हैं आपके चार टाइप्स ऑफ पर्सनैलिटी, जिनमें सबसे पहला आपका आता है अस्थेनिक पर्सनैलिटी, और अस्थेनिक को कहा जाता है लंबकाय। अब साथ में यहाँ पर आपको नाम के साथ साथ ये भी ध्यान रखना है कि उनके कैरेक्टरिस्टिक्स क्या क्या हैं। तो कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में अगर हम बात करें, ऑडियो वीडियो क्लियर है ना? ऑडियो वीडियो क्लियर है? यहां से सबसे पहला क्वेश्चन जो आप लोगों को पूछा जाता है कि क्रेचमर ने कितने क्लासिफिकेशन के अंडर जो है वो पर्सनैलिटी को डिवाइड किया है। तो पहली बात आपको जो ध्यान रखनी है कि क्रेचमर ने फोर टाइप्स में पर्सनैलिटी को क्लासिफाई किया था। दूसरी इंपॉर्टेंट बात जो आप लोगों को यहाँ पर ध्यान रखनी है कि क्रेचमर ने जब अपनी पर्सनैलिटी की क्लासिफिकेशन प्रेजेंट की तो उन्होंने बताया कि ये जो क्लासिफिकेशन है आपकी ये बेस्ड है किसके ऊपर, फिजिकल स्ट्रक्चर के ऊपर। फिजिकल स्ट्रक्चर के ऊपर, it means Hindi में हम बोल सकते हैं शरीर के गठन के आधार पर। तो आपको अगर पूछा जाए कि क्रेचमर ने पर्सनैलिटी को किसके बेस पे डिफाइन किया है, तो फिजिकल स्ट्रक्चर के बेस पे डिफाइन किया है। पहली बात कि चार टाइप्स में डिवाइड किया और चार जो टाइप्स दिए हैं वो पर्सन के फिजिकल स्ट्रक्चर के आधार पर दिए, जिसमें हमारे पास सबसे पहला आता है आपका अस्थेनिक पर्सनैलिटी। अस्थेनिक नाम के साथ साथ आपको ये भी ध्यान रखना है कि किस क्लासिफिकेशन के अंडर किस किस तरह की कैरेक्टरिस्टिक्स यहाँ पर दिखाई गई हैं। ठीक है, तो पहला आपके पास आता है अस्थेनिक पर्सनैलिटी। क्रेचमर ने कहा कि जो लोग जिनमें अस्थेनिक पर्सनैलिटी प्रेजेंट होगी, जिसे हिंदी में कहा जाएगा लंबकाय व्यक्तित्व, it means कि वो कैसे होंगे, पतले होंगे और देखने में कैसे होंगे, लंबे होंगे, थिन एंड टॉल होंगे, पतले होंगे और लंबे होंगे। कैसे होंगे, पतले और लंबे होंगे। दूसरी बात क्या कही कि वो शाई नेचर के होंगे, शर्मीले स्वभाव के होंगे।
ठीक है, सेंसिटिव होंगे, अनसोशियल होंगे, असामाजिक होंगे। ठीक है, तो ये चीजें आप लोगों ने ध्यान रखनी है। अस्थेनिक का मतलब हुआ कि जो व्यक्ति लंबे और पतले होंगे, शाई नेचर के होंगे, अनसोशियल होंगे। It means कि ऐसे लोग जो अकेला रहना पसंद करते हैं, लोगों के साथ घुलना मिलना उन्हें पसंद नहीं होता है, तो उसको उन्होंने कहा अस्थेनिक पर्सनैलिटी। दूसरा टाइप जो इन्होंने दिया वो था आपके पास एथलेटिक पर्सनैलिटी। It means जिसे हिंदी में कहा जाएगा सुडौल काय व्यक्तित्व। अब देखिएगा सुडौल काय या एथलीट के बारे में अगर हम बात करें तो जो एथलीट होते हैं वो बॉडी बेस्ड पे पूरी तरह से वेल डेवलप्ड बॉडी उनके पास होती है, ना वो पतले होते हैं ज़्यादा, ना वो ज़्यादा लंबे होते हैं, ना वो ज़्यादा मोटे होंगे, ना वो ज़्यादा छोटे होते हैं। मतलब एक पर्टिकुलर बेस पे जो एथलीट है वो जिस तरह से वो होना चाहिए उस तरह से उनके जो बॉडी होती है वो फुली डेवलप्ड होती है। तो यहाँ पर क्या कहा कि जो एथलेटिक पर्सनैलिटी जिनके पास प्रेजेंट होती है उनके पास जो कैरेक्टरिस्टिक्स, कैरेक्टरिस्टिक्स अवेलेबल होंगी वो क्या रहेंगी आपके पास, मस्कुलर एंड बैलेंस्ड बॉडी होगी। It means कि हष्ट पुष्ट शरीर उनके पास अवेलेबल होगा। और अगर हम बात करें कि वो कैसे होंगे, एनर्जेटिक होंगे, एडवेंचरस होंगे। एनर्जेटिक का मतलब हुआ ऊर्जा से भरपूर, मतलब वो कैसे रहेंगे, हमेशा एनर्जेटिक रहते हैं, ऊर्जा से भरपूर रहते हैं। और दूसरी बात एडवेंचरस होते हैं, साहसी होते हैं। तीसरा टाइप्स ऑफ पर्सनैलिटी जो क्रेचमर ने डिफाइन किया था वो था आपके पास that is your pyknic personality. Pyknic को हिंदी में कहा जाता है गोलाकार व्यक्तित्व। पिकनिक के बारे में अगर हम बात करें तो इसे हिंदी में कहा जाता है गोलाकार व्यक्तित्व। अब देखो गोलाकार से पता लग रहा है कि ऐसे लोग जो देखने में कैसे होंगे, गोल मटोल होंगे। गोल मटोल मतलब जो कैसे होते हैं, हाइट में कैसे होते हैं, शॉर्ट होते हैं, हाइट जिनकी कम होती है, लेकिन शरीर के बेस पे अगर बात करें तो वो फैटी होते हैं, गोल मटोल होते हैं, फैट होंगे, मोटे होंगे। ठीक है, इजी गोइंग होते हैं, सोशल होते हैं, गुड नेचर होते हैं, अच्छी प्रकृति के होते हैं, मतलब उनका जो नेचर है वो बहुत ज्यादा अच्छा होता है। ठीक है, इजी गोइंग होते हैं। इजी गोइंग का मतलब हुआ कहीं पर भी किसी भी जगह पर एडजस्ट होने वाले, जो आसानी से लोगों के साथ क्या हो जाते हैं, घुल मिल जाते हैं। और इसीलिए क्या कहा गया कि ये कैसे भी होंगे आपके अ ये कैसे भी होंगे आपके सामाजिक लोग होंगे। सामाजिक का मतलब हुआ कि जो कहीं पर भी क्या हो जाते हैं, एडजस्ट हो जाते हैं, किसी भी पर्सन के साथ घुल मिल जाते हैं। थिन गोल मटोल होंगे। गोल मटोल होने के साथ साथ जो इनका स्वभाव है वो कैसा होगा, खुश मिजाज होगा। ठीक है, तीन टाइप्स ऑफ पर्सनैलिटी क्लियर है क्रेचमर के। क्रेचमर के three types of personality clear है।
ओके, इसके बाद जो फोर्थ आता है आपके पास वो है डिस्प्लास्टिक पर्सनैलिटी। अब देखिएगा डिस्प्लास्टिक को हिंदी में कहा जाता है मिश्रित व्यक्तित्व। मिश्रित हुआ मिश्रण होना, मिश्रण किसका होगा? देखो ये जो हमारे पास तीन पर्सनैलिटी हैं, अस्थेनिक, एथलेटिक और पिकनिक पर्सनैलिटी, ये इन तीनों का जो मिक्सचर होगा उस पर्सन को क्या कहा जाएगा? डिस्प्लास्टिक पर्सनैलिटी उसे कहा जाएगा। ठीक है, तो यहां पर लिखिएगा mixture of all three personality, mixture of all three personality. Mixture of all three personality का मतलब हुआ तीनों व्यक्तित्वों का जो मिक्सचर होगा, मिश्रण होगा, उस पर्सनैलिटी का नाम रखा गया क्रेचमर के द्वारा, that is your dysplastic personality. Clear है सभी को? ठीक है भाई, क्रेचमर ने चार टाइप्स दिए, अस्थेनिक, एथलेटिक, पिकनिक और डिस्प्लास्टिक। अस्थेनिक, एथलेटिक, पिकनिक के लिए इन्होंने अलग-अलग कैरेक्टरिस्टिक्स को डिफाइन किया, लेकिन जो डिस्प्लास्टिक था इन्होंने कहा कि जो तीनों का कॉम्बिनेशन होके जो पर्सनैलिटी बनेगी वो आपकी होगी dysplastic personality. Is it clear? यहां तक क्लियर है तो यस और डन में आंसर कर दो फटाफट। ठीक है, इसके बाद जो हमारी नेक्स्ट क्लासिफिकेशन आती है, जो नेक्स्ट क्लासिफिकेशन है आपके पास वो है Sheldon Classification. बहुत इंपॉर्टेंट क्लासिफिकेशन है जो आपके एग्जाम में पूछी जाती है। आप देखिएगा Sheldon Classification, जो शेल्डन है वो पर्सन, अ, पर्सन का नाम है, it mean psychologist का नाम है। अब इन्होंने जब अपनी क्लासिफिकेशन को प्रेजेंट किया तो इन्होंने भी अपनी जो पर्सनैलिटी थी वो किसके आधार पर दी? फिजिकल स्ट्रक्चर के आधार पर, जैसा कि क्रेचमर ने डिफाइन किया। क्रेचमर ने जैसे पर्सनैलिटी को फिजिकल स्ट्रक्चर के आधार पर डिफाइन किया था, उसी तरह से शेल्डन ने भी क्लासिफिकेशन को फिजिकल स्ट्रक्चर के आधार पर डिफाइन किया। तो यहां से भी आपको जो पहला क्वेश्चन याद रखना है वो है आपके पास कि शेल्डन ने कितने टाइप्स ऑफ पर्सनैलिटी दिए हैं। तो आपने ध्यान रखिएगा एक, दो, तीन, it means three types of personality में डिफाइन किया है इन्होंने अपनी क्लासिफिकेशन को। देखिएगा अब यहाँ पर दूसरा क्वेश्चन जो आपको ध्यान रखना है वो क्या है आपका कि ये भी क्लासिफिकेशन आपकी बेस्ड है किसके आधार पर? फिजिकल स्ट्रक्चर के आधार पर। फिजिकल स्ट्रक्चर के आधार पर, it mean जिसे हम हिंदी में कहेंगे शारीरिक गठन के आधार पर इन्होंने पर्सनैलिटी को डिफाइन किया है। ठीक है, दूसरा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो यहां से आपको ये भी ध्यान रखना है।
अब तीसरी इंपॉर्टेंट बात देखिए, इन्होंने कहा कि जो पर्सनैलिटी है व्यक्तित्व की या व्यक्ति की, वो किसके आधार पर डिफाइन की जाएगी? शारीरिक गठन की, जैसा शरीर वैसा नाम उसे दे दिया जाएगा। लेकिन दूसरी बात, इन्होंने इस पर्सनैलिटी को एक और नाम दिया है, इस क्लासिफिकेशन को एक और नाम दिया है। इन्होंने इस क्लासिफिकेशन का जो दूसरा नाम रखा वो क्या रखा? That is your somato theory भी इसे कहा जाता है। तो आपको एग्जाम में अगर पूछा जाए कि सोमैटो थ्योरी किसने दी है, तो आपने ये ध्यान रखना है सोमैटो थ्योरी को देने वाला जो पर्सन था वो कौन था आपके पास? शेल्डन। ठीक है, यहां तक अगर क्लियर है यस और नो में मुझे फटाफट आंसर यहां पर दे दीजिए। यस और नो में फटाफट मुझे आंसर कर दो। देखो शेल्डन से पहला सवाल कितने पार्ट्स में डिवाइड किया है पर्सनैलिटी को? तीन में। दूसरी बात किसके ऊपर आधारित है? फिजिकल स्ट्रक्चर के ऊपर, it means शारीरिक गठन के ऊपर। तीसरी बात कि इस क्लासिफिकेशन का दूसरा नाम इन्होंने क्या रखा था, तो दूसरा नाम आप लोगों ने ध्यान रखना है कि इन्होंने जो दूसरा नाम दिया था वो था आपके पास सोमैटो थ्योरी, जिसे हिंदी में भी क्या कहा जाता है? सोमैटो सिद्धांत ही कहा जाता है। तो नो कंफ्यूजन इन हिंदी और इंग्लिश, सोमैटो सिद्धांत पूछा जाए या सोमैटो थ्योरी आपको पूछी जाए, आपने एक आंसर ध्यान रखना है, that is your Sheldon, जो आपके साइकोलॉजिस्ट हैं। ठीक है, अब बातें करें अगर हम इनके क्लासिफिकेशन की, तो इन्होंने पर्सनैलिटी को तीन पार्ट्स में क्लासिफाई किया था, जिसमें इन्होंने सबसे पहला पार्ट दिया था आपका एंडोमॉर्फिक पर्सनैलिटी। ठीक है, तो ये जो आपके एंडोमॉर्फिक पर्सनैलिटी है इसे हिंदी में कहा जाता है गोलाकार व्यक्तित्व। अब बात आ गई कैसी, क्रेचमर की क्लासिफिकेशन की। ठीक है, गोलाकार व्यक्तित्व की अगर हम बात करें तो गोलाकार नाम से ही पता लग रहा है कि ऐसे लोग जो कैसे होंगे देखने में गोल मटोल होंगे। ठीक है, तो यहाँ पर भी आपके पास जो सेम क्लासिफिकेशन है वो आपने क्या ध्यान रखनी है कि इनको कहा जाता है गोलाकार व्यक्तित्व, गोलाकार व्यक्तित्व। और इनके अंदर जो कैरेक्टरिस्टिक्स पाई जाती है ये कैसे होंगे, शॉर्ट हाइटेड होंगे, मतलब हाइट में कैसे होंगे, शॉर्ट होंगे, प्लस कैसे होंगे, फैटी होंगे। फैटी होने के साथ साथ मोटे हैं, साथ में कैसे हैं आपके पास, इजी गोइंग है। इजी गोइंग का मतलब हुआ कि खुश मिजाज हैं, आसानी से हर जगह पर एडजस्ट हो जाते हैं, और जो आसानी से हर जगह पर एडजस्ट हो जाते हैं सोसाइटी में, उन्हें कैसे पर्सन कहा जाता है, सोशल पर्सन कहा जाता है। It mean सामाजिक व्यक्तित्व तो उनको कहा जाता है कि वो कैसे लोग हुए, सामाजिक। तो पहला आता है एंडोमॉर्फिक। ठीक है, एंडोमॉर्फिक को कहेंगे गोलाकार व्यक्तित्व, जो मोटे होंगे और कैसे होंगे, हाइट में छोटे होंगे। हाइट में छोटे और मोटे होने के साथ साथ ये कैसे हैं, इजी गोइंग है, खुश मिजाज हैं, साथ में कैसे हैं, सोशल है, सामाजिक है, जो कहीं पर भी एडजस्ट हो जाते हैं।
दूसरा आता है आपके पास मेसोमॉर्फिक पर्सनैलिटी। मेसोमॉर्फिक पर्सनैलिटी की बात अगर हम करें तो मेसोमॉर्फिक को कहा जाता है आयताकार व्यक्तित्व। मेसोमॉर्फिक को कहा जाता है आयताकार व्यक्तित्व, ठीक है। आयताकार व्यक्तित्व की बात करें तो जैसा कि क्रेचमर ने क्लासिफाई किया था एथलेटिक पर्सनैलिटी को, इट मींस सुडौल का व्यक्तित्व को, सेम उसी तरह से इन्होंने भी मेसोमॉर्फिक को डिफाइन किया था। इन्होंने कहा कि मेसोमॉर्फिक पर्सनैलिटी उन लोगों में पाई जाती है जो शरीर से कैसी होगी, जिनकी बॉडी होगी बैलेंस्ड बॉडी होगी, बैलेंस्ड बॉडी होगी, इट मीन्स जिनका जो शरीर है वो कैसा होगा, हस्ट पुष्ट होगा, ठीक है। प्लस ये कैसे लोग होंगे, एनर्जेटिक होंगे। एनर्जेटिक का मतलब हुआ उत्तेजित होंगे, ऊर्जा से भरपूर होंगे, हमेशा एनर्जी में रहते हैं, सुस्त नहीं होते हैं। कभी भी आप इनको कोई भी काम बोल दो करनी, हमेशा तैयार रहते हैं, ठीक है। प्लस आपके पास कैसे होंगे, ये एडवेंचरस पर्सन होंगे, साहसी लोग होंगे। तो इनको क्या कहा गया, ये कैसी पर्सनैलिटी होगी आपके पास, मेसोमॉर्फिक पर्सनैलिटी होगी, ठीक है। इसके बाद जो तीसरी पर्सनैलिटी इन्होंने डिफाइन की थी वो भी क्रेचमर के बेस पे थी, लेकिन देखो क्रेचमर ने अलग-अलग नाम दिए हैं और इन्होंने अपनी पर्सनैलिटी के अलग-अलग नाम दिए हैं, ठीक है। जो तीसरा आपका आता है वो है आपके पास ectomorphic personality. Audio video clear है? ऑडियो वीडियो क्लियर है ना? ठीक है। तो तीसरी पर्सनैलिटी, जो तीसरी पर्सनैलिटी हमारे पास आती है वो है आपकी एक्टोमॉर्फिक पर्सनैलिटी। एक्टोमॉर्फिक पर्सनैलिटी की अगर हम बात करें तो इसे हिंदी में कहा जाता है, ये हो गया गोलाकार, ये हो गया आयताकार, तो ये कैसा हो गया आपके पास, लंबवत आकार व्यक्तित्व, ठीक है। तो हिंदी में इसे कहा जाएगा लंबवत आकार व्यक्तित्व। लंबवत आकार के नाम से पता लग रहा है कि जो लोग कैसे होंगे, पतले होंगे, थिन होंगे, प्लस कैसे होंगे, टॉल होंगे। लंबे और पतले लोग जो हैं वो कैसी पर्सनैलिटी होंगी आपके पास, एक्टोमॉर्फिक पर्सनैलिटी होगी। दूसरी बात, लंबे और पतले होने के साथ-साथ ये कैसे हैं, अनसोशियल होते हैं, अनसोशियल हैं और शाई नेचर के होते हैं, शर्मीले स्वभाव के होते हैं, जो आसानी से दूसरी जगह पर एडजस्ट नहीं हो पाते हैं, जैसे कि आपके एंडोमॉर्फिक पर्सनैलिटी, ठीक है। तो शेल्डन ने जो क्लासिफिकेशन दी उसे कहा जाता है सोमैटो थ्योरी। सोमैटो थ्योरी के अंडर इन्होंने थ्री पर्सनैलिटी को डिफाइन किया है, तीन पर्सनैलिटी हैं, that is your endo, meso और ectomorphic personality. Is it clear? अगर क्लियर है आप लोगों को तो यस और नो में मुझे फटाफट चैट बॉक्स में रिस्पॉन्स कर दो, ठीक है।
नीतू शर्मा जी कौन सा रिपीट करना है? नीतू शर्मा कौन सा रिपीट करना है? तीनों रिपीट करने हैं। एंडोमॉर्फिक होता है गोलाकार। गोलाकार का मतलब हुआ शॉर्ट हाइटेड होंगे, फैटी होंगे, मोटे लोग होंगे, ठीक है, इजी गोइंग होंगे और सोशल होंगे, सामाजिक होंगे, आसानी से दूसरी जगह पर एडजस्ट हो जाते हैं। दूसरा है मेसोमॉर्फिक, आयताकार व्यक्तित्व जिनको कहा जाता है। It means वो शरीर से हष्ट-पुष्ट होंगे, ना ज्यादा मोटे ना ज्यादा पतले होंगे, ठीक है, बैलेंस्ड बॉडी इनके पास होगी, हष्ट-पुष्ट शरीर इनके पास रहेगा, ठीक है, और एनर्जेटिक होंगे, एडवेंचरस होंगे। एनर्जेटिक का मतलब हुआ ऊर्जा से भरपूर रहेंगे, एडवेंचरस का मतलब हुआ कि ये लोग कैसे होंगे, आपके साहसी होंगे। तीसरा है आपके पास यहाँ पर that is your ectomorphic. Ecto को हिंदी में कहा जाता है लंबवत आकार व्यक्तित्व। लंबवत आकार से नाम पता लग रहा है कि वो कैसे हैं, पतले हैं और लंबे हैं। और जो लोग पतले और लंबे हैं वो शाई नेचर के होते हैं, मतलब शर्मीले स्वभाव के होते हैं, और साथ में कैसे होंगे आपके पास, अनसोशल होंगे, असामाजिक, जो आसानी से दूसरी जगह पर एडजस्ट नहीं हो पाते हैं। अब बताइए नीतू शर्मा, क्लियर है? नीतू शर्मा क्लियर है? नीतू शर्मा से यस और नो? ठीक है। अब हमारे पास अब हमारे पास जो तीसरा क्लासिफिकेशन आता है, जो हमारी लास्ट क्लासिफिकेशन जो हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। देखिए हमने पहले जो क्लासिफिकेशन डिस्कस की वो थी आपकी स्प्रेंजर की क्लासिफिकेशन, ठीक है। दूसरी हमने शुरू की है आपकी क्रेचमर की क्लासिफिकेशन, तीसरा हमने पढ़ा शेल्डन की क्लासिफिकेशन। अब जो फोर्थ और इम्पोर्टेंट आती है आपके पास वो है आपकी नेक्स्ट क्लासिफिकेशन जंग्स क्लासिफिकेशन, ठीक है। तो जंग्स के बारे में सुना है, इनका जो पूरा नाम है वो है कार्ल जंग। अब तो याद आया होगा, किसी ने सुना हो इनका नाम कार्ल जंग का, ठीक है। तो ये जो आपकी जंग्स क्लासिफिकेशन है, नहीं सुना कोई बात नहीं, ठीक है। जंग्स क्लासिफिकेशन भी आपकी बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है आपकी पर्सनैलिटी की क्लासिफिकेशन का। देखिएगा यहाँ पर पहला क्वेश्चन जो आप लोगों को ध्यान रखना है कि जंग ने, जंग भी बोल सकते हैं, कई बार आपको हिंदी में जो है वो युंग भी मिला होता है, युंग के व्यक्तित्व का वर्गीकरण हिंदी में कई बार इस तरह से भी आपको मिला होता है, ठीक है। तो युंग ने क्या किया, ये जंग्स ने क्या किया, क्लासिफाई किया पर्सनैलिटी को कितने पार्ट्स में, तीन पार्ट में। तो ये तीनों आपको याद रखने हैं, बहुत इंटरेस्टिंग है, ठीक है। कैसे है आप देखो, पहला जो टाइप आता है आपके पास वो है इंट्रोवर्ट पर्सनैलिटी। इंट्रोवर्ट पर्सनैलिटी को हिंदी में कहा जाता है अंतर्मुखी व्यक्तित्व, ठीक है, अंतर्मुखी व्यक्तित्व, अंतर्मुखी व्यक्तित्व। इंट्रोवर्ट को हिंदी में कहा जाएगा अंतर्मुखी व्यक्तित्व, ठीक है, अंतर्मुखी व्यक्तित्व। अब देखो अंतर्मुखी इंट्रोवर्ट, इंट्रोवर्ट का मतलब हुआ ऐसे लोग जो हमेशा अकेला रहना पसंद करते हैं, भीड़ भाड़ वाले एरिया में उन्हें जाना पसंद नहीं होता है, ना वो ज्यादा दोस्त बनाते हैं, ठीक है, ना वो ज्यादा लोगों से घुलते मिलते हैं, मतलब हमेशा उन्हें अकेला रहना पसंद होता है, लेस कॉन्फिडेंट होते हैं, साहस से क्या साहस उनके अंदर जो है वो किसी काम को करने का जो है वो फुल कॉन्फिडेंट नहीं होते हैं, ठीक है। तो इसके अंडर अगर हम बात करें आपके इंट्रोवर्ट पर्सनैलिटी की, देखो कई बार आपको वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन भी एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि ऐसे लोग जो अकेला रहना पसंद करते हैं, वांट टू लिव अलोन या don't like to make friends, ठीक है, दोस्त बनाना जिनको पसंद नहीं होता है वो कैसे लोग होंगे, तो आपके पास आपने ध्यान रखना है उनको क्या कहा जाता है, इंट्रोवर्ट पर्सनैलिटी। किसी एग्जाम में इंग्लिश के वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन में ये क्वेश्चन जो है वो एग्जाम में पूछा जा चुका है, ठीक है। तो वहां पर आपने ध्यान रखने हैं, पहला वांट टू लिव अलोन, ठीक है, कैसे पसंद करते हैं ये वांट टू लिव अलोन, ठीक है, अकेला रहना जो पसंद करते हैं। दूसरा अनसोशियल होते हैं, अनसोशियल होंगे ही क्योंकि दूसरों के साथ तो घुलना मिलकर इनको पसंद नहीं होता है, अनसोशियल होंगे, असामाजिक होंगे, शाई नेचर के होंगे, मतलब शर्मीले स्वभाव के होंगे। इसके बाद अगर शर्मीले स्वभाव के हैं तो लैक ऑफ कॉन्फिडेंस इनमें पाया जाता है, लैक ऑफ कॉन्फिडेंस इनमें पाया जाता है। लैक ऑफ कॉन्फिडेंस मतलब साहस जो इनमें होता है, विश्वास जो होता है वो किसी भी काम को करने का कम होता है, लैक ऑफ कॉन्फिडेंस होता है, ठीक है। और क्या कहा कि can not become, can not become good leader, can not become good leader, और ये एक अच्छे नेता भी नहीं बन सकते हैं। ऐसा किसने कहा? जंग्स ने कहा। जंग्स ने कहा इंट्रोवर्ट वो लोग होते हैं जो खुद में ही रहना पसंद करते हैं as comparison to society, unsocial होंगे, लैक ऑफ मेकिंग फ्रेंड्स होंगे, दोस्त बनाना इनको पसंद नहीं होता है, अकेला रहना पसंद होता है, अनसोशियल होते हैं। दूसरा इन्होंने कहा इसका अपोजिट, जिसका नाम इन्होंने दिया एक्सट्रोवर्ट पर्सनैलिटी। एक्सट्रोवर्ट पर्सनैलिटी को हिंदी में कहा जाता है बाह्यमुखी व्यक्तित्व।
ठीक है, बाह्यमुखी व्यक्तित्व जो इंट्रोवर्ट के टोटली क्या होंगे, अपोजिट होंगे। ऐसे लोग जिनको हर किसी के काम में टांग अड़ाने की आदत होती है, होते हैं ना कुछ ऐसे लोग, ठीक है, बिन बुलाए मेहमान जो होते हैं, बिन बुलाए मेहमान जो होते हैं, ठीक है, तो वो क्या है आपके, वो है एक्सट्रोवर्ट। आपने देखा होगा कि कुछ ऐसे लोग होते हैं जो आसानी से किसी भी सोशल फंक्शन में, सोसाइटी में किसी भी पर्सन के साथ ऐसे घुल मिल जाते हैं जैसे वो सदियों से एक दूसरे को जानते हो। तो ये भी एक क्या है, कला है, एक अच्छी आ, गुण है जो लोगों में इस तरह का डेवलप होता है, जो हर किसी में नहीं हो सकता। ठीक है, तो यहाँ पर इन्होंने क्या कहा कि ये कैसे होते हैं, बोल्ड होते हैं, साहसी होते हैं, शाई नेचर के नहीं होते हैं, बिल्कुल भी बोल्ड होते हैं, जहां मर्जी बोलो वहां मर्जी फिट हो जाएंगे। ठीक है, दूसरा क्या कहा कि ये सोशल होते हैं, सामाजिक होते हैं, ठीक है, फुल ऑफ कॉन्फिडेंस होते हैं, फुल ऑफ कॉन्फिडेंस होते हैं, it means विश्वास से भरे हुए होते हैं, कोई भी काम बोलो फुल कॉन्फिडेंट होते हैं, तैयार हो जाते हैं उस काम को करने के लिए। ठीक है, बिल्कुल भी शाई फील नहीं करते हैं। ठीक है, उसके बाद लाइक मेकिंग फ्रेंड्स, दोस्त बनाना इनको पसंद होते हैं, लाइक मेकिंग फ्रेंड्स। अब जो जहां पर क्या हो जाता है, आसानी से एडजस्ट हो जाता है, तो ऑब्वियस है कि उनके दोस्त भी क्या होंगे, बहुत ज्यादा जल्दी बन जाएंगे। ठीक है, इसके अलावा अगर हम बात करें तो ये क्या भी हो सकते हैं, फर्दर अगर ये चाहें आगे तो ये एक अच्छे नेता भी बन सकते हैं, कैन बिकम गुड लीडर, अच्छे नेता भी बन सकते हैं, सामाजिक होते हैं। ठीक है, सामाजिक होगा या सामाजिक होगा, सामाजिक होगा, सामाजिक, सामाजिक नहीं सामाजिक, समाज से बना सामाजिक। ठीक है नीतू शर्मा, समाज से बना सामाजिक। ठीक है जी, अब देखो यहाँ पर ये तो हो गई बात किसके, इंट्रोवर्ट और एक्सट्रोवर्ट की। अब तीसरा जो इन्होंने टाइप दिया वो था आपके पास एम्बीवर्ट पर्सनैलिटी। ठीक है, वो कैसा था आपके पास, एम्बीवर्ट। अब इन्होंने कहा कि कोई भी जो पर्सन है वो कंप्लीटली ना इंट्रोवर्ट हो सकता है ना वो कंप्लीटली एक्सट्रोवर्ट होता है। अब आप खुद को ही देख लो, ठीक है, आप जब एक नई जगह जाते हैं तो लोगों के साथ ओपन होने में आप वक्त लेते हैं, लेते हैं या नहीं लेते हैं? लेते हैं ना, ठीक है, नहीं लेते हैं, ठीक है, बहुत बढ़िया बात है, कुछ लेते हैं कुछ नहीं लेते हैं, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर देखिएगा कि देखो कोई भी पर्सन जो है वो कंप्लीटली ना इंट्रोवर्ट हो सकता है ना कंप्लीटली एक्सट्रोवर्ट हो सकता है। हम ऐसा कहें कि कोई पर्सन कंप्लीटली एक्सट्रोवर्ट है या कंप्लीटली इंट्रोवर्ट है तो ऐसा जंग्स ने भी कहा कि ये हमेशा पॉसिबल नहीं है।
एक व्यक्ति अपने हिसाब से, ठीक है, अपने हिसाब से जहां पर उसे जरूरत लगती है वहां पर वो इंट्रोवर्ट हो जाता है और जहां पर उसे जरूरत लगती है वो एक्सट्रोवर्ट हो जाता है। तो इस चीज को बताने के लिए उन्होंने अपना third type of personality present किया, जिसका नाम उन्होंने रखा एम्बीवर्ट पर्सनैलिटी। अब एम्बीवर्ट पर्सनैलिटी के बारे में अगर हम बात करें तो जो एम्बीवर्ट पर्सनैलिटी है आपकी, इसे हिंदी में कहा जाता है उभयमुखी व्यक्तित्व। पहली बात जो आप लोगों ने ध्यान रखनी है, किसे हिंदी में कहा जाता है उभयमुखी व्यक्तित्व। अब ये जो आपका उभयमुखी व्यक्तित्व है उसका मतलब हुआ इन दोनों का कॉम्बिनेशन, ठीक है, इन दोनों का जो कॉम्बिनेशन है वो क्या हुआ आपका एम्बीवर्ट पर्सनैलिटी हुआ। It means कि इंट्रोवर्ट और एक्सट्रोवर्ट का, इंट्रोवर्ट प्लस एक्सट्रोवर्ट दोनों का जो कॉम्बिनेशन होगा उसको क्या कहा जाएगा एम्बीवर्ट। जो अपनी जरूरत के आधार पर जहां पर अपना इंट्रोवर्जन और एक्सट्रोवर्जन क्या करेगा, शो करेगा, वो क्या होती है आपकी एम्बीवर्ट पर्सनैलिटी उसे कहा जाता है। क्लियर है एम्बीवर्ट पर्सनैलिटी? ठीक है, तो ये थी हमारी क्लासिफिकेशन ऑफ पर्सनैलिटी। कल हम डिस्कस करेंगे हमारी थ्योरीज ऑफ पर्सनैलिटी के बारे में, जिसमें हम डिस्कस करेंगे सबसे पहली theory Allport theory of personality, बहुत ही इंपॉर्टेंट थ्योरी है आपके एग्जाम के लिए। ठीक है, तो अब मिलते हैं हम कल वाली क्लास में। Thank you everyone.